नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट अस'llamu alaykum नई सुभा के आजियो परडक्शन के कोर्स के साथ मैं हूँ अली खान तरीओ और आज के इस लेसन में हम बात करेंगे के आजियो परडक्शन क्या है आम तोर में लोग समगते हैं कि सिर्फ आजियो परडक्शन को मिजिक के लिए यूजर किया जा सकता है जबके आडियो प्रडक्शन की फील्ड बहुत बास्ट है आडियो प्रडक्शन एडविटाजमेंट के लिए यूज होती है आडियो प्रडक्शन ड्रावों के लिए यूज होती है आडियो प्रडक्शन वीडियो के लिए यूज होती है आइड्यो प्रोड़क्शन के थूधू टीवी रेडियो एड्विटाजमेंट में आप जितना भी कॉंटेंट देठते हैं वो आड्यो प्रोड़क्शन के बग़ेर नमुम्किन है पाकिस्तान में भी बहुत से ऐसे ड्रामे हैं जो गैर मुलकी जबान में होते हैं लेकिन audio production के थुरू ही उनको dubbing करके और voiceover करके उर्दू जबान में पेश किया जाता है। ना सिर्फ ड्रामें बलके cartoons, फिल्में और बेशुमार और ऐसी content जो आप देख रहे होतें वो audio production के थुरू ही हमारे सामने आता है। और जैसे मैंने कहा कि audio production म्यूजिक के लिए तो है ही backbone, कोई भी सौंग audio production की creativity के बगार produce नहीं किया जा सकता। Audio production एक skill है जिसको सीका जा सकता है, जिसको कोई भी शक्स अपने creativity के वेज़ा से खुबसूरत बना सकता है। तो इस कोर्स में हम audio production के मुख्लिफ स्टेजिस पे बात करेंगे। आज की लेसन में इतना ही, अगले लेसन में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अलाहाफिजू ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिप से पेश किया गया। अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए।